तो गाइस फाइनली यार भाई साहब आज मतलब Vikram Vedha का जो टीजर आ चुका, मतलब डायरेक्टर ने हम जितने भी फैंस हैं ना, मतलब Hrithik Roshan और Saif ali खान के और इस मूवी की स्टोरी के ना भाई साहब, तो फाइनली आज उसका एक छोटा सा झलक आ गया। भाई बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूँ कि इस टीजर में क्या क्या आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई साहब सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये 2017 में बनी उस मूवी मतलब साउथ की मूवी का रीमेक है Vikram Vedha का। और एक बात हमारे लिए अच्छी है कि इस मूवी में कोई छेड़छाड़ देखने को नहीं मिलेगी, सेम टू सेम देखने को मिलेगी, क्योंकि जो हमारे डायरेक्टर साहब है पुष्कर भाई, सेम टू सेम वही डायरेक्टर इस मूवी को भी डायरेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद भाई साहब बात कर लेते हैं कि भाई इसमें जो कास्ट होने वाले हैं भाई साहब, तो आपको तो सभी को पता हो कि एक्चुअली में इसमें कास्ट का 2019 में जो वॉर मूवी को मतलब दिया रहा Hrithik Roshan इतना ज्यादा ब्लॉकबस्टर, उसके बाद से इसमें हम लोगों को मतलब काफी ज्यादा खतरनाक Hrithik Roshan का जो लुक देखने को मिलेगा आपको पागल कर देगा। उसके बाद Saif ali खान का जो यहाँ पर विक्रम यानी पुलिस का जो रोल रहने वाला भाई साहब मतलब ऑसम रहने वाला, काफी ज्यादा अपनी फिटनेस को उन्होंने ध्यान देते हुए इस मूवी को मतलब शूट किया है। उसके बाद से फीमेल में यहाँ पर राधिका आप्टे रहेगी जो एक बहुत अच्छी एक्टर है, उनको कोई भी चीज अगर दे दो ना करने के लिए वो उस चीज में आराम से घुल जाती है, अगर इमोशनल हो या तो रोमांस हो, कुछ भी चीज को वो आसानी से मतलब कर लेते। चलो फटाफट से बात करते हैं। एक्चुअली मैं टीजर देखा क्या भाई साहब यार, जो टीजर स्टार्ट हुआ ना भाई साहब, Hrithik Roshan का जो डायलॉग है ना भाई, ये कहानी सुनो भाई यार, मतलब माइंड ब्लोइंग कहानी यार, मतलब उनका जो एक्टिंग था ना, मतलब जो उसके बाद से जो उनका एक्शन था ना, मतलब यार क्या ही बताऊं। उसके पास जो बैकग्राउंड का आप म्यूजिक देखोगे ना, एक मिनट का ये जो टीजर था ना यार, सच में पागल बना दिए। उसके बाद से किस तरह से मतलब यहाँ पर दिखा, थोड़ा सा झलक दिखाई है कि जितने Saif ali खान और यहाँ पर जो Hrithik Roshan के बीच में फाइट वाला सीन, देखो मेरे हिसाब से जो है ना, तुम अगर ओल्ड वाला 2017 वाला अगर Vikram Vedha का ट्रेलर देखोगे ना, तो टू कॉपी ट्रेलर को कॉपी किया गया, सेम टू सेम उठाया गया और म्यूजिक भी सेम टू सेम उठाया गया। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आप जाके वो वाला ट्रेलर देख सकते हो। लेकिन एक चीज बताऊंगा कि बहुत ही अच्छा से शूट किया गया, मतलब स्क्रीन प्ले इतना अच्छा रखा गया ना भाई, जिसने भी ये टीजर को काटा ना भाई सब कसम से बताओ ना काफी ज्यादा। उसके बाद से लास्ट टाइम में देखना एक सीन दिखाता है इस टीजर पे कि एक तरफ Saif ali खान शायद मतलब Hrithik Roshan को पकड़ लेते, उसके बाद से वहां पर दो चाय के कप रहते, उसके बाद से वो Hrithik Roshan जो डायलॉग मारते हैं ना, मतलब यहाँ पर तो दोनों ही बुरे हैं, मतलब समझ रहे हो यार क्या ही ज्यादा। मतलब इसमें जो रोल किया ना भाई साहब, मतलब Hrithik Roshan ने गैंगस्टर का भाई मतलब माइंड ब्लोइंग रोल किया। उसके बाद से उनके जो सामने अगेंस्ट में जो Saif ali खान ने पुलिस का रोल किया भाई, देखो मेरे को तो काफी ज्यादा अच्छा लगा। जो सीन है, जो डायलॉग्स है, फ्रेम टू फ्रेम कॉपी तो है, लेकिन भाई साहब ओपी लेवल का। देखो इसीलिए बोलते हैं ना कि अगर रीमेक होता है ना तो उसको अच्छे से अगर बना दो ना तुम तो अच्छा मूवी लगता है, कोई भी खराब मूवी अच्छा हो जाता है। लेकिन इस मूवी को डायरेक्ट सेम डायरेक्टर ने किया, इसीलिए भाई साहब इस मूवी को मतलब काफी ज्यादा, और इस मूवी का बजट भी 170 से 175 करोड़ के आसपास सुना जा रहा है कि है। और इस मूवी को बहुत ही जल्द, इसका मतलब 30 सितंबर 2022 को हम लोग को सिनेमा घरों में देखने को मिलेगा। और मेरे हिसाब से हो सकता है कि मतलब एक या दो हफ्ते बाद इसका जो मेन ट्रेलर है ना आज, तो हम लोगों को कुछ और ज्यादा धांसू चीज देखने को मिलेगा भाई। मेरे हिसाब से तो इस टीजर को भाई साहब मतलब टेन में सेवन स्टार तो मिलता ही है भाई साहब, बहुत ज्यादा मेरे को अच्छा लगा भाई। फटाफट से तुम लोग भी जाके देखो, टी सीरीज के चैनल पे लॉन्च हो चुका है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।